पूरा काम योगी सरकार नहीं तो दिया था कि काम बोलता है हमारा काम बोलता है मतलब होता काम पूरा फाइनल जनता जो है यूपी की सरकार जो है रिजल्ट देवने चाहती है नहीं आप जो बटवारे की सरकार जान चुकी है इसलिए अब की बार फिर एक बार सारी जनता ये तै कर चुकी है यूपी की जनता प्रमान चल की जनता की योगी सरकार पूरा फ अगर उनका काम बोलता तो डो टोपी लेके नहीं चलना पड़ता जहां देखो वहां टोपी टोपी रहे हो पर यह चाहे लाल टोपी पहने चाहे सफेटो यही टोपी बहने मंदिर जाने के लिए योगी जी ने मजबूर कर दिया जाने के लिए उनके पास कोई उप्चार ही नहीं बचा योगी जी और मोदी जी उनको नहीं जबकि सारी पार्टिय जो भी चेत्रिय पार्टिय चाहे राश्य पार्टिय हो चाहे प्रियंका वाड्रा और राहूल गादी हो माया वती हो चाहे अखले स्यादों सब मजबूर हो गए मतुरा ब्रिंदाबान अध्या जाने के लिए लोग मजबूर हो गए इच्छा से नहीं अख्लेस घंटा है अख्लेस दे किया क्या है चौर थोटी चौर चौर के लेकर इसे जाथा क्या कर सकता है अख्लेस याद होए यादो खुदा आपको काहता है लगिन वह कहते है और जलब मंदीर बन वायंगे नहीं कर सकते मतर्पा कर दिकाते हैं पंजब ने मानिये, पंजब में कांग्रेस की शरकार है, रास्तान कांग्रेस की शरकार है अधिली हम आद्मी पाइटेडी की शरकार कें यहां फिर भी धिते हालाव गन्ता है आप अब तो यहां 12 रुपए पेपिट्रोल डीजल पर योगी जी ने कम कर दिया, मोधी जी ने 10 रुपए 5 रुपए कम किया, योगी जी ने लग से कम किया, तुम क्या घंटा कम किये, तो यसा रोजगार देने नहीं चाहिए, चौरी माया, चौरी करने से मतलब नहीं होता, साले चीज के मुद्देप होगा, हमारे देश का, हमारे जो देश है, हमारे बारत माला के टैट में जो यह बर रहे है न, यह अकम ने भाइया, आप पहले सरकार होती थे, पांच-पांच सर कलम करके लेके गए ते, आज हमारे मोधी जी के आता ही, अब नेंदर जैसे कुछुड जो आमेरका कहता था अज अमेर्या कहता है हम रोससे भी खरीदे रहें है मैरिका से खरीड रहें लेकिन प्छाए नहीं पूल साहता है अब बेच भी ए लेकिन इसका पहले और कोई दया सा रूस से खरीत निखा देफ्यर अमेरिका repet लगा पन्दिक कि अन्गुमार रहा है है राजनिती में कह रहे हैं कि पिरंका वाढरा मुख्य मंतरी बनेगी अब कि भी मुख्य मंतरी नहीं बन सकती उनका पती खुदी चुआ रहा है और कितने जग कि सानोक जमीर भाइए चुरुआना है बता हम सबको अपने घर तो फुकवाना नहीं है हम सबको पर घर सुरच्षित रखना है कम से कम योगी जी आए मोधी जी कुछ तो सुरच्षित मिला अभी मोधी जी इसके बाद जिस दिन योगी जी प्रधान मंत्री गद्दी बैठेंगे ना उस दिन पता चले कि चौर चम्चो का तब आज का रहना जो आज का रहन 그 कि आफ़ाश्टी खराब करें बिशी खराब करें उससे समय दिखेगा कि मोधी जी जी राष्टसी उनको तब लगेंगे और तब ब्रधान मंत्री गद्द्द हो जाएंगे हमारे मोधी जी राश्पति हो जाएंगे तब देखना की भारत जो है न विस्गुरु दिखे आपने कुछ समय पहले देखा होगा कहा जा रहा था कि जो योगी सरकार है ब्रह्मन विरोधी फर्क करेंगे तो हमारे उपर भी वही है आपने कभी एसा सोचा था कि योगी जी मुखमंतरी बन जाएगे किसी संदे असी को मुखमंतरी के गद्दी दे दी जा सकती थी जो पहले कहते थे कि तिलेक तलाजु और तलवार इनको मारो जूते चार आज उनको ब्रहमन सम्मेलन करने क्यों जोट पड़के मैं आप लोग को रोजगार के समरी बता हुए ताकि भाईया बता दिये सब कुछ दुनिया देख लिया सब लोगों ने देख लिया उत्तर पड़े सी पुरा भारत देश देख लिया आज मैं आपको बस रोजगार की उपलग बता दोंग जा कि मैं सब्सक्राइब कर दोंग बता दोंग बता दोंग दोंग लिए तो रोजगार का भी काम गवर्मेंट कर रही है और आके हम दे रहें और इससे बड़ी अपलब्ली अब क्या हो सकती है जई होगी तई होगी वाले गुंडे को सरकार ने उनको अंदर कर दिया है या प्रदेश से वह बाहर चले गए है या अंदर है तो जान बूच के बेल नहीं करा रहे हैं यही जो दिया है ना भैमुक्त समाज दिया है और यही एक काफी है कि हर आदमी साफ सुत्रमाहौल में अपने बिजनेस को शवाल एक रेट फिक्स होता था पांसलाग 50,000 विह विस गुना 10 आप फिस देना पड़ेगा एक लग की नारी है तो आपको 20 विस देना पड़ेगा गुंच का दारा सेर्ट थ फाओ कि कितने हैं नावकरी सरकारी मिलनी सारे लोगों का हुआ है जो पढ़ने लिखने वाले यो कंडियेट थे लगभक सब का हुआ है तो एक रूपए किसी ने घूंस नहीं दिया है सारे यूआ अभी उस वैसे क्या होता था कि जिसके पास संपन्निता है दस लाग बीस लाग का बैक अप है वो सरकाई नवकरी दे क पैसा दे घूंस ले ले रहा था नवकरी में सेलेक्शन हो जा रहा था लेकिन सब्सक्राइब के बात बदलाओ यह है कि जितनी भी नियुक्तिया हुई है एक रूपए किसी घूंस देना नहीं पड़ा है और सारे लोग योग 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 हुए है यह सही बात है बैया क्यो सब्सक्राइब कर रहा हुए सब्सक्राइब कर रहा हुए सबी ब्लॉकों में चल रहा है जिसमें तीन ब्लॉक केम खतम हुआ है कल से जो भरती है निस्पक्ष भरती हो रही है उमर लंबाई वजन है उसको नोकरी मिल जाएगी तो यह इतनी बड़ी उपलब दिया है कि आज तक क्यों नहीं ऐसा हुआ तो आज ये हो रहा है तो इसमें सीधी सी बात है आपके प्रधानसरी और मुखे मंतरी की इसमें ज्यादा भूमिका है और आज लोगों को रोजगार मिलेगा जो कम से कम जो विरोजगार है उनको रोजगार मिल जाएगा इससे बड़ी खुसी क्या हो सकती है हमारे लिए आपके लिए मैं तो ऐसे भरती अधिकारी हूँ 10,000 बच्चों को नोकरी दिया हूँ बतादू SIAS के बारे में आप लोगो SIAS BJP के राज्सो मारे में 30,000 रामचारी कारणरत है जो की आप लोगोंने देखा होगा SIAS की तरह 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 तमाम तरह के भी प्रधानमंत्री जी ने रामनोल या अस्पाल दिल्ली में SIAS सेक्रेटी का सराना किया था खुद प्रदारमंत्री जीने, तो SIS में रोजगार मिल रहा है, क्रिप्या करके आपके मादम से पुरा सुल्तान पुझ रहा के वे रोजगार को मैं कहना चाहूँगा, कि आप लोग आके भरती का सेडूल देख ले, आप लोग को जरिये, सबी लोग को पता चल जा कि भरती क किस ब्लॉक में किस डेट को, ताकि आए उनको रोजगार मिले, धन्दे बाद